हलो माई दिया स्टुडेंट, I am a teacher from your SS Convent School, भुप्याम उपरताब गर्व, कैसे हैं प्यारे बच्चों आप सभी, I hope आप सभी ठीक ही होंगे, डेली वीडियोस देख रहे होंगे, डेली पढ़ाई कर रहे होंगे, और इस कोरोना में आप घर से बाहर नहीं निकल रहे होंगे, घर के अंदर ही रह रहे होंगे, आपके स्कूल का चैनल बन चुका है यूटूब पर, आप यूटूब पर अगर जा करके वहाँ सुमिस सिंग कॉन्वेंट स्कूल सार्च करेंगे, तो आपका पूरा सब्जेक्ट के वीडियोस आ जाएंगे, और आपको अपने चैनल को सस्क्राइब करना है, और आपको ज अपनी बुक खोल लें और प्लीज जिसके पाग बुक नहीं है, बुक नहीं लिए है अब तक बुजा करके अपनी स्कूल से बुक ले लें, क्योंकि स्कूल में बुक मिल रही, तो माइडियोस तरीके से आपका पहला दूसरा चैप्टर, तीसरा भी चैप्टर आपका फीन तो माइडिय स्टुडेंट इसमें हमने क्या पढ़ा कि जो है, बहुत समय पहले एक राजा थे और उनके पास एक हाथी था, हाथी बहुत बूढ़ा हो चुका था, बृद्ध हो चुका था और एक दिन वह बीमार पढ़ गया, जिसको देखकर राजा बहुत चिंचित हो च जहां पर उन्होंने गाओं वालों को आदेश दिया कि आप लोग इस हाथी का पूरा पूरा ध्यान रखिये, और अगर यह हाथी कि अगर कोई भी मुझे मरने की सूचना देगा तो मैं उसको तकालीन मित्रू दंद दे दूँगा, तो ऐसा उनकी विचित राग्या सुनकर कि गाओं वाले बहुत परिसान हो गए, चिंतित हो चुके, पूरे गाओं में सब लोग सोचने लगे कि आखिरी यह क्या होगा, लेकिन राजा थे तो राजा के आग्या का पालन करना भी जरूरी था, और अब वो यतना पूरा का पालन करने लग गए, गाय उसका हाथी का और उसके प्राण बचाने में लग गए, इसलिए गाओं वाले खूब पसीना बहा करके हाथी का ध्यान रखने लगे, एक दिन क्या होता है कि हाथी मर ही गया, हाथी मर ही जाता है, इस पर गाओं के निवासी मिर्ट दन के मारे थर्थर कापने लगे, तो जब राजा कहते ह हैं कि जो मुझे मिर्ट की सूचना देगा, मैं उसको मिर्ट दन दे दूँगा, तो यह सुनकर कि गाओं वाले जो है वो थर्थर कापने लगते हैं और बहुत परिसान हो जाते हैं, वे आपस में विचार विमर्ज करने लगते हैं, एक दूसरे से पूछने लगते हैं, और कहने लगे और कहने लगे हाई आज हम से कौन राजा के पास जाकर आज हम में से कौन राजा के पास जाकर हाथी के मरने का समाचार देगा तो वो लोग ड़ने लगते हैं कि हम में से कौन जाएगा और हाथी को मरने का समाचार देगा जब मौत के भैसे ब्याकुल गाव के बैठे लोगों के पास आकर बोला तो जब सारे गाउंवाले चिंता में डूब जाते हैं तब एक चतूर आदमी आता है और सारे गाउं के आदमी जो है वो चिंता में डूब करके बैठे रहते हैं हाथी के पास हाथी मर जाता है तो उसी के पास सब लोग दुखियों करके बै को चंता करने की जरूरत नहीं है और भैवीत होने की जरूरत नहीं है मैं कल ही जाकर राजा से इस हाथी की मिर्दु का समाचार कहूंगा कि मैं खुद ही जाऊंगा वो चतुर आदमी बोलता है कि मैं जाऊंगा और राजा से हाथी की मिर्दु की समाचार कहूंगा ऐसा का कर वाराज महल की ओर चल दिया और राजा के महल के पास जाकर खड़ा हो गया तब ही दौरपाल ने राजा से कहा महाराज एक ग्राम वासी आपके पास आना चाहता है राजा ने उसे उस ग्राम वासी को अपने पास आने का आदेश दिया वह ग्राम वासी राजा के पास जाकर बोला, महाराज, हाथी ना तो बैखता है, ना खड़ा होता है, ना खाना खाता है, ना जल पीता है, ना सांस लेता है, और ना ही सांस छोड़ता है और जादा क्या कहूं वह एक जीवित प्राडी की तरह हम आचरण नहीं कर रहा है तो वो जो चतुरादमी जाकर के बोलता है राजा से डारेक्ट नहीं बोलता है कि हाथी मर गया है वो बात को घुमा करके बड़ी चतुराई से राजा के सामने बोलता है कि हाथी तो ना तो ब पूछा क्या वह हाथी मर गया है इस पर वह ग्रामासी बोला है स्वामी यह तो आप ही कह रहे हैं हम नहीं तो राजा इसे पूछ लेते हैं कि क्या वह हाथी मर गया है अगर वो कुछ खा नहीं रहा है सास नहीं ले रहा है कुछ बोल नहीं रहा है तो क्या वह हाथी मर गया है राजा जब ऐसा बोलते है तो वो ग्रामवासी तुरन्त कह देता है कि हे स्वामी ये तो आप ही कह रहे हैं कि वहाँ थी मर गया है मैं ने तो ऐसा कुछ भी नहीं कहा सोच कितनी चतुराई से उसने अपनी बात कह दी राजा के सामने तब राजा उसके बोलने की सरलता और चतुराई से बहुत प्रसन हुआ तो राजा जो है उसके बोलने की सरलता और चतुराई से बहुत प्रसन हो जाते है राजा ने उस ग्राम वासी के साथ-साथ गाउं के सभी निवासियों को भी बहुत सा इनाम दिया राजा जो है उसकी चतुत्ता से बहुत सरलता बोलने की सरलता और चतुत्ता से बहुत प्रसंद हो जाता है और उसके साथ साथ गाउं के सभी निवासियों को बहुत सारा इनाम देता है क्योंकि सारे गाउंवासि बहुत मेहनत किये रहते हैं, बहुत हाथी की सेवा किये रहते हैं राजा ने ग्राम वासी को उस मृतक हाथी दाह संसकार करने का आदेश दे दिया मतलब उस जो हाथी मर जाता है उसका दाह संसकार यानि जो भी उसको जलाया उलाया जाता हो ऐसा आदेश दे दिया राजा ने उस चतुर ग्राम वासी की चतुराई से प्रसंन होकर उसकी अपने दरवार में मंत्री का पद दे दिया राजा जो है उसकी चतुर लड़के की चतुराई से प्रसंद करके उसको अपनी दरवार में मंत्री कपद दे देता है सचमुच वाड़ू की मधूरता से अर्थात किसी भी ब्याक्ति को मधूर वचन भोल कर सरलता से प्रसंद कर करना उतना ही आसान है जितना की एक नन्हे बालब को प्यार से वस में करना यानि कि अगर बाड़ी में हमारे बोलने में बहुत मधुर्ता है, बहुत प्रेम से हम किसी से बात कर रहे हैं तो हम किसी भी आदमी को My Day Student अपना बना सकते हैं उसको अपना कर सकते हैं तो आज के लिए My Day Student इतना ही नेक्स्ट जो भी कुछ आपका बचा हुआ वे नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको पढ़ाऊंगी तब तक के लिए My Day Student पढ़ते रहें हसते रहें, मुस्कुराते रहें, घर पर रहें तिल देन, टेक केर